गुड मॉर्निंग, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, केम छो, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बढ़िया होंगे जहां कहीं भी होंगे। अगले साल 2025 में एग्जाम देना है ना ट्वेल्थ क्लास का, तो अगले साल 2025 में 2025 में अगर ट्वेल्थ क्लास में 90% से भी ज्यादा नंबर आप लाना चाहते हैं तो क्या लगता है आपको आ जाएगा ऐसे ही? थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा आपको, थोड़ा बैक जाना पड़ेगा, तब जाके आप 90% क्रॉस कर पाएंगे। शेर भी लंबा छलांग लगाने के लिए कुछ कदम पीछे जाता है। एक बहुत बड़ी तूफान आने से पहले बहुत बड़ा शांति सन्नाटा होता है। तो क्या चाहते हैं आप कि आप जैसे चल रहे हैं वैसे ही चलते जाएं और 90% मार्क्स आ जाएगा? नहीं, 90% से भी ज्यादा नंबर लाने के लिए आपको दो कदम पीछे जाना होगा। आज मैं बताऊंगा, आज हम लोग बात करेंगे कि हम दो कदम पीछे कहाँ जाएंगे और किस प्रकार से छलांग लगाएंगे कि हम 90% भी पार कर जाएं। यदि आप इंग्लिश में 2025 में एग्जाम देने वाले हैं क्लास 12 बोर्ड का, तो आपको सबसे पहले तो सिलेबस की जानकारी होनी चाहिए। बहुत सारे बच्चों का डिमांड था कि सर थोड़ा सिलेबस के बारे में डिस्कशन करा दें, कि हम लोगों को पता ही नहीं है कि किस रास्ते पर कितना जाना है और कहां से कितने किलोमीटर से किधर टर्न करना है, यही नहीं मालूम है हम लोगों को, तो दिक्कत हो रहा है हम लोगों को आगे जाने में। तो गाइज आज हम बात करेंगे कि 2025 में यदि आप 90% से भी ज़्यादा नंबर आप लाना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको अपने इंग्लिश के 100 मार्क्स सिलेबस को देखना होगा। क्या आपने इंग्लिश के 100 मार्क्स सिलेबस को अपने जुबां पे, जुबां केसरी के जगह पे आप इसको डाल दिए हैं? यदि नहीं तो आपका सबसे पहला काम है कि इंग्लिश में सबसे पहले 100 मार्क्स का जो सिलेबस है उसको आप अपने जुबां पे एकदम रख ले, एकदम सामने। आपका ये सिलेबस वैसे पता होना चाहिए दो पार्ट में बटा है, एक पार्ट को कहते हैं लिटरेचर और एक पार्ट को कहते हैं ग्रामर, और इसी से आपका आता है क्वेश्चन पेपर, और जो आपका क्वेश्चन पेपर है वो इसी से आता है लिटरेचर और ग्रामर। इन्हीं दो किताबों से मिलकर के आपको 100 नंबर बना के क्वेश्चन पेपर तैयार होता है। और ये जो क्वेश्चन पेपर तैयार होता है ये भी दो पार्ट में बटा होता है। एक पार्ट को कहते हैं हम लोग क्या, एक पार्ट को कहते हैं हम लोग ऑब्जेक्टिव और एक पार्ट को कहते हैं हम लोग सब्जेक्टिव। मालूम है सबको, इतना तो सबको मालूम होगा। अच्छा नंबर लाने के लिए दो कदम पीछे कैसे जाएं? तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कौन से टॉपिक से कितने नंबर का क्वेश्चन आ रहा है। उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि किस किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है आपके एग्ज़ाम में, और ये पता कहाँ से चलेगा? ये पता चलेगा जब आप थोड़ा मेहनत करेंगे, ये पता चलेगा जब आप थोड़ा दो कदम पीछे जाएँगे। यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यदि आप खंगालेंगे तब आपको पता चलेगा कि हमारे एग्ज़ाम में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। आप तो पहली बार ट्वेल्व का एग्ज़ाम देने वाले हैं, राइट? जब पहली बार आप ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो यानी आपको कोई अनुभव नहीं है, आप ट्वेल्थ क्लास में बैठेंगे, कैसा पेपर आएगा कैसा नहीं आएगा, आपको कोई भी अनुभव नहीं है। आज हम बात करेंगे कि वो अनुभव हम लाएँगे कहाँ से, तो वो अनुभव हम लोगों के पास आएगा जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक देखेंगे, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देखेंगे, उसके प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर देखेंगे, उसके प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन कम से कम तीन साल पहले का पेपर देखेंगे और हम मिलाएँगे कि विगत तीन वर्षों से जो हमारे एग्जाम में क्वेश्चंस का पैटर्न है वो कैसा है, और जैसा पैटर्न फॉलो करते आ रहा है उसी पैटर्न पे तैयारी करेंगे। यकीन मानिए 90 क्या 95 परसेंट मार्क्स से भी ज्यादा आप ला सकते हैं। सबसे पहले तो विद्यार्थियों को पैटर्न मालूम होना चाहिए कि क्वेश्चन किस पैटर्न पे पूछ रहा है, और विद्यार्थियों को पता ही नहीं है। सबसे बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे जो इस वीडियो को देख रहे होंगे और उनको आज तक उन्होंने कभी भी पहले प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देखा ही नहीं होगा कि एग्जाम में किस किस प्रकार के क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहले मैं तो कहता हूं कि तैयारी करने से पहले आपको एक बार क्वेश्चन पेपर देखना चाहिए। मैं तो कहता हूं कि आपको हर एक महीने में एक बार क्वेश्चन पेपर पहले का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको हर महीने में एक बार देखना चाहिए। अगर मेरी राय मानेंगे तो हर महीने में आप एक बार अपना question previous year question paper हर महीने में एक बार आपको देखना चाहिए। उससे आपको आइडिया मिलता है, उससे आपको एक मोटिवेशन भी मिलता है, उससे आपको आइडिया भी मिलता है कि आप कैसे तैयारी करें। आज हम उसी पे बात करेंगे कि दो कदम पीछे जाएँगे और दो कदम पीछे जाकर के लंबा छलांग लगाने का प्रयास करेंगे। आप अगर तैयारी कर रहे हैं तो कैसे कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं। ऑब्जेक्टिव की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो आपको कितना ऑब्जेक्टिव की तैयारी करके आप अच्छा 50 में 50 ऑब्जेक्टिव आप कर सकते हैं। 100 ऑब्जेक्टिव पूछेगा आपको 50 करना है, आपको कोई प्रेशर नहीं है कि आप लिटरेचर में इतना बनाइए, आप ग्रामर में इतना बनाइए, कोई प्रेशर नहीं है। यदि आपका ग्रामर स्ट्रांग है तो आप ग्रामर में ही आप 50 बना दीजिए ना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यदि आपका लिटरेचर अच्छा है तो लिटरेचर के सारे क्वेश्चंस को आप बना दीजिए। लिटरेचर में 40 क्वेश्चंस होते हैं और 60 क्वेश्चंस ग्रामर में होते हैं। आप बनाइए ना लिटरेचर के, लिटरेचर के 30 क्वेश्चंस लिटरेचर के बना दीजिए, 30 क्वेश्चंस, 20 क्वेश्चंस आप ग्रामर के बना दीजिए। जो पोर्शन आपका तगड़ा है उसको पकड़िए।
ठीक है, बात समझ में आ रही है हम क्या कह रहे हैं? तो स्ट्रैटेजी बनाना पड़ता है, एग्जाम में अच्छा नंबर लाने के लिए प्लान करना पड़ता है, और बिना प्लानिंग के अगर आप तैयारी में बैठे हुए हैं तो समझ लीजिए कि अब बहुत लंबा, बहुत लंबा छलांग आप नहीं लगा पाएंगे। याद रखिएगा, आपको प्लान करना पड़ेगा, बिना प्लान के आप नहीं उतर सकते हैं मैदान में, इसलिए आपको प्लानिंग के साथ उतरना होगा। और प्लानिंग कैसे करेंगे, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप देखें। सबसे पहले आज हम बात करें ऑब्जेक्टिव पे, तो बहुत सारा बात होता है, लेकिन आज हम बात करेंगे सब्जेक्टिव पे। इस सब्जेक्टिव बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन होता है कि सर थोड़ा सब्जेक्टिव पे हम लोग बात करेंगे कि सब्जेक्टिव पे क्वेश्चन आता कैसा है, किस प्रकार से हम लोग सब्जेक्टिव की तैयारी करेंगे। तो आपको मैं बता दूं, आइए सब्जेक्टिव पे हम लोग आज बात करेंगे और देख लेते हैं सब्जेक्टिव में यहाँ, यहाँ पे, यहाँ पे ये देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेक्शन बी, आप यहाँ देख पा रहे हैं ये सेक्शन बी है, ये है आपका सेक्शन बी, और इस सेक्शन बी में आपको टोटल 50 मार्क्स मिलेंगे। ये सब्जेक्टिव है, सेक्शन बी जो है सब्जेक्टिव है, इसके ऊपर जो है वो सेक्शन ए है जो ऑब्जेक्टिव है। अब ये जो है वो सेक्शन बी है। अब इस सेक्शन बी के जो सब्जेक्टिव वाले पोर्शन है इसमें क्या-क्या क्वेश्चन आता है, तो सबसे पहले आपको ऐसे लिखने के लिए आ रहा है 8 नंबर का, ये जरूरी है। आपको मार्किंग स्कीम भी जानना पड़ेगा कि कौन से टॉपिक से कितने नंबर का क्वेश्चन आता है, ये जरूरी है जानना। देखिए ऐसे लिखने के लिए आ रहा है 8 नंबर का ऐसे लिखने के लिए आ रहा है। अब ऐसे लिखने के लिए या तो आपको सीखना पड़ेगा, या तो आप अगर गेस करना चाहते हैं तो पिछले 5 साल 6 साल पहले से आप क्वेश्चन बैंक निकालिए और 6 साल में आप सारे जितने भी मतलब पाँच पाँच जो भी पाँच पाँच आता है, पाँच पाँच छः छः जो भी आता है, उन सबको देखिए और दिमाग लगाइए कि सबसे ज़्यादा किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा है। यहाँ my school है, नेशनल इंटीग्रेशन है, हेल्थ is wealth है, वैल्यू ऑफ टाइम है। आप पिछले 5 से 6 साल पहले जाइए और सारे जितने भी दो हजार चौबीस, तेईस, बाईस, इक्कीस, बीस, उन्नीस तक जाइए और जा करके आप लिस्ट बनाइए, सबका लिस्ट तैयार करिए और देखिए कि सबसे ज्यादा कॉमन किस बिंदु पे, किस टॉपिक पे सबसे ज्यादा कॉमन ऐसे लिखने के लिए दे रहा है। याद रखिए उन उन बिंदुओं पे, उन उन टॉपिक्स पे यदि आप तैयारी कर लेते हैं तो 99% चांस है कि आपका, आपका खुद का गेस, आपका खुद का किया हुआ गेस आराम से लड़ा करके आइएगा, किसी के गेस की जरूरत नहीं होगी, आप खुद गेस करेंगे और आपका गेस लड़ जाएगा। आपको दूसरे के, दूसरे के गेस की जरूरत नहीं है, आप खुद गेस करिए और खुद अच्छा नंबर लाइए। आगे देखिए, आगे चलते हैं हम लोग। इसके बाद क्या आता है? इसके बाद आता है एक्सप्लेनेशन। ये देखिए, इसके बाद आता है एक्सप्लेनेशन। ये चार चार नंबर का एक्सप्लेनेशन आता है, चार चार नंबर का एक्सप्लेनेशन आपके सामने दिख रहा है। ये चार चार नंबर का दो एक्सप्लेनेशन आता है, एक आता है प्रोज से और एक आता है पोएट्री से। ये एक्सप्लेनेशन जो है वो कविता या कहानी के बीच में से एक लाइन उठा करके दे देगा और आपसे कहेगा कि इसको एक्सप्लेन करिए। अब आप एक्सप्लेन कैसे करते हैं? तो आपको एक्सप्लेन करना होता है कि जैसे मैट्रिक वगैरह में आपने देखा होगा, दे देता है एक श्लोक और उसका कहता है भावार्थ लिखे। आप कैसे लिखते हैं? आप लिखते हैं कि निम्नलिखित पंक्तियां फलाने चैप्टर से ली गई है, इसके लेखक फलाने ढेकाने हैं, इसमें कवि यह कहना चाहते हैं, कवि समझाना चाहते हैं, फलाना फलाना फलाना। ठीक उसी प्रकार से इसको भी एक्सप्लेन करना है कि ये लाइन कहाँ से लिया गया है, इस लाइन के लेखक कौन है, वगैरह वगैरह। तो ये आपको चार, ये आपको चार चार नंबर का दो आता है। तो यहाँ जो भी चैप्टर आप पढ़ाई कर रहे हैं, इसकी तैयारी कैसे होगी? जो भी चैप्टर आप पढ़ाई कर रहे हैं उस चैप्टर को ध्यान में रखिएगा। जो भी चैप्टर आप पढ़ाई कर रहे हैं उस चैप्टर को ध्यान से पढ़ेंगे और जो आपके टीचर पढ़ाते समय जिस लाइन को अंडरलाइन कर देते हैं और कहते हैं कि ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस लाइन को घेर देते हैं, अंडरलाइन कर देते हैं कि ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, उस लाइन को, उस लाइन का पूंछ पकड़ लीजिएगा और पूंछ पकड़ के आप परीक्षा हॉल तक जाइएगा, यकीन मानिए उसी में से कोई ना कोई लाइन आपको लड़ जाएगा और आ जाएगा। तो ये टीचर्स को एक्सपीरियंस होता है, टीचर्स को अनुभव होता है, उसको पता है कि हम कहाँ से लेके चलेंगे, कौन सा लाइन इंपॉर्टेंट है, वो बच्चों को उसी हिसाब से बताते हैं कि एग्जाम में उस टाइप के लाइंस आ जाए और लड़ जाए। तो इसलिए टीचर्स के द्वारा जो अंडरलाइन की गई, जो हाईलाइट की गई जो लाइनें हैं, उस लाइनों को आप हल्के में ना ले, वो लाइन आ सकता है आपके एग्जाम में। ये था आपका क्वेश्चन नंबर टू। और क्वेश्चन नंबर टू के बाद आता है, क्वेश्चन नंबर टू के बाद आया है ये explain any one of the following. ये ये क्वेश्चन नंबर थ्री वही प्रोज और पोएट्री, क्वेश्चन नंबर टू में प्रोज हो गया, क्वेश्चन नंबर थ्री में पोएट्री, वही एक्सप्लेनेशन वाला है। अब आइए, ये ये चार एक्सप्लेनेशन देता है, चार ऑप्शन देता है, एक ही एक्सप्लेन करने के लिए होता है, ध्यान में रखिएगा, चार ऑप्शन देता है और एक ही एक्सप्लेन करने के लिए आता है। इसके बाद आपको आता है पांच नंबर का, इसके बाद आपको आता है पूरे पांच नंबर का लेटर या एप्लीकेशन। लेटर या एप्लीकेशन आप लोगों को आता है पूरे पांच नंबर का। ध्यान रखना है कि पिछले पांच साल का लेटर और एप्लीकेशन अगर आप लिखना सीख जाएंगे, जो प्रीवियस ईयर का पांच साल का लेटर या एप्लीकेशन जिस हिसाब से आप लोगों के एग्जाम में आया हुआ है, यदि आप वो ही केवल सीख लेते हैं, आप दिमाग लगा लेते हैं कि किस किस टाइप के कब कब क्वेश्चंस आते हैं, यकीन मानिए आप खुद से लेटर या एप्लीकेशन लिख लेंगे, खुद से लिख लेंगे। वैसे मैं बताऊंगा, मेरे चैनल के साथ जुड़े रहेंगे आप लोग।
डेली लाइव चलता है आठ बजे से लेकर के नौ बजे तक मैं डेली लाइव लेता हूँ आप लोगों को। लेटर लिखना सिखाऊँगा, एक्सप्लेनेशन करना सिखाऊँगा, समरी लिखना सिखाऊँगा, एक एक चीज मैं आप लोगों को नवंबर तक सिखा के 20 नवंबर तक आप लोगों का कोर्स मैं कंप्लीट कर दूँगा। ये लेटर और एप्लीकेशन दोनों में से कोई एक ही लिखना है, या तो आप लेटर लिखिए या तो आप एप्लीकेशन लिखिए, दोनों में से कोई एक ही लिखना है, पाँच नंबर आपको मिलेगा। दोनों में से कोई एक ही लिखना है, आपको पाँच नंबर मिलेगा। इसके बाद इसके बाद क्या होता है, आइए इसके बाद देखते हैं। इसके बाद है answer any five of the following in about forty to fifty words. अब ये है क्वेश्चन आंसर। अब पहले लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन आंसर आता था, अब छोटा छोटा दो दो लाइन दो दो लाइन का, ये देखिए दो नंबर का क्वेश्चन है, कितना लिखिएगा, दो नंबर का क्वेश्चन है और दो नंबर का पाँच गो क्वेश्चन लिखना है आपको। सात आठ क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, उसमें से पाँच क्वेश्चन का जवाब देना है आपको। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन आंसर, यानी कि आपको सब्जेक्टिव में क्वेश्चन आंसर की भी तैयारी करनी है। ये मैं सिर्फ एक जरिया दिखा रहा हूं, मैं एक रास्ता दिखा रहा हूं कि किस रास्तों पर चलेंगे, कौन कौन से रास्ते, कहां से किधर मुड़ेंगे, कहां से लेफ्ट जाएंगे, कहां से राइट जाएंगे, किस रास्ते से जाएंगे कि आप अपनी मंजिल तक सही सलामत और अच्छे अच्छे से, मतलब सबसे आगे आप पहुंच पाएंगे। तो यहां आपको देखना जरूरी है कि अगला जो आपका पोर्शन, अगला एप्लीकेशन लेटर के बाद जो आता है वो आपका, आपको सामना करना होगा क्वेश्चन आंसर से। ये अगला आपको क्वेश्चन आंसर एकदम बाली की तरह क्वेश्चन आंसर एकदम खड़ा रहता है एग्जाम में, क्वेश्चन नंबर फाइव में आपको। जैसे ही आपका सामना इन पाँचों क्वेश्चन से होगा, जैसे ही इनको आप इन, इनका वो क्या कहते हैं, इनको वेद करके आप आगे बढ़ेंगे तो तुरंत आपको मिलेगा, आइए देखते हैं आपको क्या मिलेगा। तो तुरंत आपको सामना करना पड़ेगा answer any three of the following से। अब तुरंत आपको सामना करना पड़ेगा, पूरे तीन क्वेश्चन का देना है जवाब, और एक क्वेश्चन पाँच नंबर का होगा, दूसरा क्वेश्चन पाँच नंबर का और तीसरा क्वेश्चन पाँच, यानी टोटल पंद्रह नंबर का क्वेश्चन होगा। अब पंद्रह नंबर के क्वेश्चन के लिए आपके पास ऑप्शंस क्या-क्या रहेंगे, अब आप देख लीजिए। पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस के लिए आपके पास ऑप्शंस बहुत सारा है, बहुत सारा ऑप्शन है। आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं। आप यहाँ पे ऑप्शन देखिए, यहाँ सिक्स में कितने ऑप्शंस हैं, A B C D E F, F F तक, A B C D E F, यानी कि छह, छह और छह ऑप्शन है और छह में आपको जवाब देना है तीन का। छह में आपको जवाब देना है तीन का, जिसमें क्या-क्या होता है, तो ए में दे देगा समरी, बी में दे देगा समरी, एक प्रोज का एक पोएट्री का, सी में दे दिया स्टोरी ऑफ इंग्लिश से एक क्वेश्चन, स्टोरी ऑफ इंग्लिश से एक क्वेश्चन, डी में आपको आ, क्या दे देगा, डी में दे देगा मैच द फॉलोइंग, लेखक का नाम और चैप्टर का नाम, ई में दे देगा आपको ट्रांसलेशन, ट्रांसलेशन और अब ई ई ई और एफ़ में आपको फिर से दे देगा match the following, match the following, लेखक का नाम और चैप्टर का नाम। तो आपको जानना चाहिए कि अब इतने ऑप्शंस हैं और सारा पांच पांच नंबर का है, सारा पांच पांच नंबर का है, सारा पांच पांच नंबर का है, सारा पांच पांच नंबर का है। अब अब इसमें से केवल पंद्रह नंबर आपको लाना है। अब पंद्रह नंबर आप कोई भी लिख के ला सकते हैं। तो मेरे जैसा आदमी रहेगा तो सबसे पहले तो दो मैच बना लेगा, पांच नंबर का और पांच नंबर का। दस नंबर तो हम मैच द फॉलोइंग, मैं लेखक का नाम याद कर लूंगा, लेखक का नाम मैं याद करके जाऊंगा, प्रोज के लेखक का नाम और पोएट्री के लेखक का नाम मैं याद करके जाऊंगा। मैं दस नंबर तो यहीं से ले लूंगा, ये डी और एफ बना करके मैं दस नंबर तो यहीं से ले लूंगा। बच गया मेरा पांच नंबर। अब पांच नंबर में आपको पता है कि Mathur Sir एक समरी बताते हैं, वही लड़ जाता है। अब हम आंख बंद करके Mathur Sir के द्वारा गेस किया गया वो पांच नंबर का समरी एकदम ले लेंगे, लिख लेंगे, याद कर लेंगे, मन दिल मन के मंदिर में एकदम शरण में डाल लेंगे और याद करके चले जाएंगे और वो लिख देंगे। ठीक है। अब पांच पांच दस पांच पंद्रह, बस इतना ही का काम था मेरे को, पंद्रह नंबर हो गया, खत्म हो गया। अब पंद्रह नंबर का काम ही था मेरे को, पंद्रह नंबर हो गया, हट गया इसका। अब जैसे ही पंद्रह नंबर का सामना होता है और पंद्रह नंबर को हम लोग भेद के आगे बढ़ते हैं, तभी सामना होता है हम लोगों को अगले राक्षस से, और अगले राक्षस का नाम है पैसेज, जो कि चार नंबर का आपको पैसेज आता है या प्रेसिस, प्रिसाइज आता है। तो पैसेज या प्रिसाइज दोनों में से कोई भी आप बना सकते हैं। इसका प्रैक्टिस मैं आप लोगों को अपने ही चैनल पे करवाऊंगा। आप पैसेज का भी प्रैक्टिस करवाऊंगा, प्रिसाइज का भी प्रैक्टिस करवाऊंगा अपने चैनल पे। आप डेली आठ से नौ लाइव में बने रहिएगा, आपको डेली मिलेगा सिलेबस। जैसे ही धीरे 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 नजदीक पहुंचेगा, जैसे ही ग्रामर में जाएंगे, ये वाला पोर्शन भी आपको उठा के लेके आएंगे। तो ये बहुत आसान होता है, पैसेज तो बहुत आसान होता है। आसान उन बच्चों के लिए होता है जो बच्चा समझ रहा है, इसी में से आंसर देना होता है, बाहर से आंसर याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जिन बच्चों को इंग्लिश पढ़ के समझने में दिक्कत होता है उनके लिए आंसर करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन फिर भी ऐसे ऐसे ट्रिक्स बनाए गए हैं कि वो बच्चा भी ऐसे ऐसे पैसेज का सही उत्तर दे करके चार नंबर अपना हासिल कर सकता है। और ये है सब्जेक्टिव का आखिरी पड़ाव। जैसे ही बच्चा इस पड़ाव को पार करता है, पचास नंबर उसका पूरा होता है। पचास नंबर ऑब्जेक्टिव और पचास नंबर सब्जेक्टिव, ये हो गया आपका सौ नंबर। इतना आसान नहीं है जितना आसान आप समझ रहे हैं कि आप जैसे जा रहे हैं वैसे ही जाएं और मंजिल को प्राप्त कर जाएं। नहीं, मंजिल प्राप्त करने के लिए, अच्छे से मंजिल प्राप्त करने के लिए आपको दो कदम पीछे जाना होगा, आपको क्वेश्चन बैंक में जाना होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखना होगा, उसको खंगालना होगा, उस, उस, उससे बात करना होगा, उसके क्वेश्चंस को देखना होगा कि किस किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है, और तब जा करके आप कुछ अच्छा कर पाएंगे, वरना दिक्कत तो होगा बच्चा, दिक्कत तो होगा, याद रखिएगा।
तो यदि आप चाहते हैं कि आप भी एग्जाम में 2025 के एग्जाम में बढ़िया नंबर लाएं, बेहतर नंबर लाएं, तो बने रहिए मेरे इस यूट्यूब चैनल के साथ। हर रोज रात आठ बजे, आठ से नौ डेली लाइफ क्लास में मैं आपको ले चलूंगा, मैं आपको पार कराऊंगा, मैं आपको 90 परसेंट से भी ज़्यादा नंबर दिलवाऊंगा। दिलवाऊंगा क्या मतलब मैं आपको जाके दिलवाऊंगा नहीं, तैयारी करवाऊंगा। सो बने रहिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के साथ। जो भी क्वेश्चंस हों, जो भी डाउट्स हों, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। जो भी शिकायतें हों आप कमेंट बॉक्स में आप आप कमेंट बॉक्स में लिख के आप मुझे जानकारी दे सकते हैं। मैं आपके जो भी सवाल होंगे उन पर वीडियो बनाऊंगा, आपके जो भी टॉपिक्स होंगे उन पर मैं वीडियो बना के आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। इससे ज़्यादा मैं क्या कर सकता हूँ। और हाँ, एक बात और, टेस्ट की प्रक्रिया आपकी बहुत जल्द शुरू होने वाली है। बहुत जल्दी हम लोग टेस्ट की प्रक्रिया शुरू करेंगे, उस पर काम हो रहा है। आ, आप लोगों का टेस्ट सीरीज भी चलेगा। जब सिलेबस कंप्लीट करा देंगे तो आप लोगों का टेस्ट सीरीज हम चलवाएंगे। और उस टेस्ट सीरीज में सबसे पहले मैं प्रीवियस ईयर के जितने भी पाँच साल के, पाँच सात साल के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सारे क्वेश्चंस को मैं पहले बनवाऊंगा, तब मॉडल सेट करवाऊंगा, याद रखिएगा। इसलिए बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ, English with Mathur sir, only on my YouTube channel, आठ से नौ डेली लाइव क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे जो भी परेशानियां होंगी, आगे जो भी आपके प्रॉब्लम्स होंगे, जो भी आपके डाउट्स होंगे, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उसके लिए भी वीडियो बना करके आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हंसते मुस्कुराते 2025 में पंचानवे, छियानवे, संतानवे तक नंबर पहुंचाने का प्रयास करिए। जय हिंद, जय भारत।